कृषि कानूनों को लेकर पिछले दो महीने से प्रदर्शन कर रहे किसान अब 26 January को अपनी परेड निकालने जा रहे हैं। खेतों में चलने वाले Tractor एक बार फिर सड़कों पर नजर आएंगे, लेकिन इस बार Border की नहीं बल्कि राजधानी Delhi की सड़कों पर Tractor गरजते दिखेंगे, क्योंकि Police ने किसानों को परेड की मंजूरी दे दी है। अब इसे लेकर संयुक्त किसान मोर्चा की तरफ से कहा गया है कि वो इतिहास बनाने जा रहे हैं। साथ ही इस बड़ी Tractor Parade को लेकर कई हिदायतें भी दी गई है। Tractor Rally को देखते हुए राज्यों की Police यात्रियों के लिए ट्रेवल एडवाइजरी जारी कर रही है। इसके तहत कई रूट्स को बंद कर दिया गया। वहीं आगामी दो दिनों के लिए कुछ रास्तों से न गुजरने की सलाह दी गई। किसानों और Police के बीच Tractor Rally को लेकर रूट फाइनल हो गया। आइए नजर डालते हैं तय हुए तीन रूट पर जो Tractor Rally के लिए तय किए गए हैं। पहला रूट सिंघू बॉर्डर से केएमपी एक्सप्रेसवे तक मार्च। किसान सिंघू बॉर्डर से संजय गांधी ट्रांसपोर्ट नगर होते हुए कंझावला, बवाना और चंडी बॉर्डर को पार कर केएमपी एक्सप्रेसवे पर जाएंगे और वापस सिंघू बॉर्डर लौट जाएंगे। ये बासठ से तिरसठ किलोमीटर का चक्कर होगा। दूसरा रूट टिकरी बॉर्डर से वेस्टर्न पेरिफेरियल एक्सप्रेसवे तक मार्च। टिकरी बॉर्डर से Tractor Rally की शुरुआत होगी, जो नागलोई, नजफगढ़ और जाडोदा होते हुए वेस्टर्न पेरिफेरियल एक्सप्रेसवे तक पहुंचेगी। ये रूट भी तिरसठ किलोमीटर का होगा। तीसरा रूट गाजीपुर बॉर्डर से करनाल जीटी एक्सप्रेसवे तक मार्च। किसान गाजीपुर से अप्सरा बॉर्डर, हापुड़ रोड से केजीटी एक्सप्रेसवे तक जाएंगे। ये रूट करीब छियालीस किलोमीटर का होगा। आपको बता दें कि Police ने Tractor Rally के लिए टिकरी बॉर्डर से तिरसठ किलोमीटर, सिंघू बॉर्डर से बासठ किलोमीटर और गाजीपुर से छियालीस किलोमीटर के रूट को मंजूरी दी है। हालांकि Police ने प्रदर्शनकारी किसानों से कहा कि Tractor Rally की वजह से Delhi में गणतंत्र दिवस के कार्यक्रम, उससे जुड़ी सुरक्षा व्यवस्था और बाकी इंतजामों पर कोई असर नहीं होना चाहिए। वहीं किसान संगठन Tractor Rally की कामयाबी के लिए कमर कसे हुए हैं। हजारों की तादाद में Tractor Delhi कूच कर गए हैं। पंजाब और हरियाणा की हाईवे Tractor से भर चुके हैं। संख्या का अनुमान लगाना मुश्किल है। आंकड़ा हजारों में नहीं, अब लाखों में पहुंचने का अनुमान है। हर कोई Delhi बॉर्डर पहुंचने की कोशिश कर रहा है। बहरहाल किसानों की Tractor Rally शक्ति प्रदर्शन तो है ही, साथ ये सरकार को संदेश भी है। लेकिन ये भी समझना होगा कि किसान Delhi कूच से आंदोलन में बेशक जोश बढ़ा रहे हों, लेकिन गणतंत्र दिवस पर सुरक्षा एजेंसियों के लिए एक साथ दो दो बड़े आयोजन संभालना बड़ी चुनौती से कम नहीं होगा। Bureau report, The Fact India.